हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं अशोक और एक बार फिर से स्वागत है आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल ए के ऑफिशियल में। दोस्तों, एक बार फिर से मैं आपके लिए 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन लेके आया हूँ। दोस्तों, यह जो डिक्टेशन है वह Rajasthan high court, Vidhan Sabha, SSC, SSB, BSF, CISF, CRPF, NTPC, ITBP और रेलवे और भी बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट हैं जिनमें यह डिक्टेशन है डिक्टेट की जाती हैं। दोस्तों, आप लोग स्टेनो की तैयारी घर बैठकर भी कर सकते हैं, इसके लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आप सब लोगों को मिल सके। तो दोस्तों, चलिए अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। माननीय सभापति महोदय कोमा, मैं आपका बहुत आभारी हूँ जो आपने मुझे इस बिल पर बोलने के लिए समय दिया है। विराम। यह जो बिल सहकारिता समिति को एक समिति में भेजने का निश्चय किया गया है कोमा, जिस पर कल से बहस हो रही है, उस पर मैं आपके आदेश से कुछ कहना चाहता हूँ। विराम। श्रीमान, इस बिल को देखा जाए तो यह समझ में आता है कि यह कोई नया बिल नहीं है, बल्कि जो सन 1912 का कानून है उसी की लाइन पर बनाया गया है और कोई नई बात नहीं रखी गई है। विराम। श्रीमान, इसमें सहकारी खेती की बात रखी गई है। विराम। अगर यह कहा जाए कि यह कोई नई बात नहीं है तो गलत नहीं होगा। विराम। जहाँ तक सरकारी खेती का संबंध है तो उसकी तरफ जनता और विशेषकर किसानों का बिल्कुल कोई झुकाव नहीं है और उनका झुकाव न होने के कारण उन्होंने उसे उस सीमा तक नहीं अपनाया जितनी सरकार को आशा थी। विराम। श्रीमान, आपको मालूम है कि नागपुर कांग्रेस में यह प्रस्ताव पास हुआ है कि सहकारी खेती कराई जाए। विराम। पूरे देश में इस समय इसका जोर चल रहा है और स्कूल लाने के लिए न मालूम इसके कितने रुपए रखे गए हैं। विराम। यह कहा गया है कि इसके अंदर कोई जोर नहीं है। विराम। अभी एक माननीय सदस्य कह रहे थे कि राजनीतिक पार्टी के लोग यहाँ पर सहकारिता के संबंध में कुछ कहते हैं और बाहर किसानों से कुछ और ही कहते हैं। विराम। वे किसी से यह भी कहते हैं कि तुम्हारी ज़मीन छिन जाएगी। विराम। मैं यह निवेदन करना चाहता हूँ कि यह जो कहा गया है और किसानों के अंदर जो भावना पैदा होती है वह इस बिल से साफ स्पष्ट होती है कि वह गलत भावना नहीं है। विराम। मैं यह जानता हूँ कि जब किसान पार्टी का जोर बढ़ा और किसानों की आवाज़ ऊंची हुई तो सरकार ने और हमारे नेताओं ने यह कहना शुरू कर दिया कि हम सहकारी खेती को किसानों के ऊपर लादना नहीं चाहते। विराम। बल्कि यह तो किसानों की इच्छा पर है। विराम। लेकिन इसके साथ ही साथ कॉमा एक बात मैं पहले भी निवेदन कर चुका हूँ और फिर भी निवेदन करना चाहता हूँ कि नेताओं का अपना विचार होना चाहिए। विराम। किसी सभा में जब यह कहा गया कि यह जो सहकारी खेती शुरू की गई है यह तो अंत में सामूहिक खेती की तरफ ले जाएगी। विराम। दोस्तों, मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आया है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आप सब लोगों को मिल सके। Thank you.